दोस्तो आज की इस वीडियो हम बात करने वाले है कि कैसे आप Google My Business Ad और जिसको Map Ad भी बोलते हैं रन कर सकते हैं पहले मैं एक अकाउंट के थुरू देखाऊंगा कि कैसे आप देख सकते हैं कि आपका Map Ad रन हो रहा है और नहीं हो रहा है और फिर complete step by step हम यहाँ पर Map Ad और Google My Business Ad क्रियेट करने वाले हैं जिससे आप लाइव इस वीडियो को देखकर क्रियेट कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो आपके लिए काफी important होने वाले है क्योंकि जो Map Ad है Google My Business Ad is में आप अपने business profile को Google पर top पर rank करा सकते हैं जिसमें like आपके जो भी customers है वो आपके reviews पढ़ सकते हैं आपकी profile देख सकते हैं location देख सकते हैं आपको directly call कर सकते हैं आपकी website पर visit कर सकते हैं तो यहां से आपके business जो local business है यह locally business वालों के लिए है तो जिससे आपको जो local business है आप अच्छे से उसको promote करके जदा से customers जदा से clients ला सकते हैं तो चलिए start करते हैं कि कैसे Google My Business Ad और Map Ad बनाना है सबसे पहले मैं दखा दूँ जैसी एक Google Ad अकाउंट है और इस अकाउंट मैं सबसे पहले मैं बताऊंगा कैसे आप map ad देख सकते हो map ad बनाने के लिए सबसे most requirement क्या है आप Google Ad अकाउंट में आएंगे तो सबसे पहले आपको assets में चले जाना है map ad भी इसको बोलते तो इसमें एक location asset मिलेगा देखिए यहां पर आपका यह Google My Business का location आएगा यहां पर clicks आएंगे impression आएगा CTR आएगा average CPC आएगा सारा data देखिएगा मतलब आपका Google My Business पर जो आपकी profile है sponsored करके सो रही है क्योंकि क्योंकि हम location asset से हमने अपनी Google My Business profile को Google Ad से link किया हुआ है यहां से link होता है सबसे पहले अगर आप यहां पर create asset करेंगे मैंने link किया हुआ है इसलिए link का option नहीं आ रहा है अगर आपका mail different different 2 mails है एक mail यह एक दूसरा mail है तो पहले link करना होता है आपके main mail पर जिसमें Google My Business का profile हो उस पर mail आएगा यहां से आप mail भीजे के तो उसमें mail आएगा mail को आप request accept करेंगे तो आपका जो business profile है आप देख सकते business profile business profile आपका अप्रूव होगा और यह business profile location access के तो आप like easily rank कर सकते हैं अब आपको add कैसे बनाना है तो चलिए एक new account पर चलते हैं अब मैं एक नए account पर आगया हूँ अब मैं simple तरीका बताता हूँ map add का सबसे simple तरीका और भी जगह से map add run हो जाती ही लेकिन सबसे simple तरीका search add आप बनाए गूगल search add आप बनाए जिसमें location बाले keyword लीचे क्योंकि map add जो है वो location पर चलता है आपके ठीक है particular areas में चलता है जैसे आपने अपनी location से 20 km radius ले ली तो 20 km में आपका add चलेगा तो search add बनाना है और उसमें location extension add करना है तो वो automatic location extension Google my business से link होता है तो वो आ जाता है Google my business पर new campaign पर हम क्लिक करते है इस्टेप बाइश्टेप बता रहा है तो वीडियो को देखके आप बना सकते है ओके new campaign न्यू campaign पर क्लिक करने के बाद campaign का objective आएगा तो create campaign without a goal guidance आगया है and then हमने यहाँ पर ले लिए search ठीक है search लिने के बाद यहाँ पर convergence goal से नते हैं आप goal वगरा सेट कर सकते हैं अभी के लिए हम continue कर रहा है क्योंकि हमारा target है आपको map add रन कराना conversion tracking की sufficient video हमने डाले हुए काफी वीडियो डाले हुए चैनल पर उनको देख लेना यहाँ पर सबसे पहले हम अपना website का link दे देंगे ठीक है यहाँ पर हमने website का link दे दिया यहाँ पर अपना phone number बगएरा दे सकते हैं अभी के लिए हम आगे चलते है नेम बगएर हम यहाँ पर जो cpc होता है जिसको हम बोलते है cost per click cpc काफी कम जाता है google mapad में इसलिए हम यहाँ पर चाहेंगे तो mapad भी run कर सकते हैं और इसमें low cpc यहाँ पर set कर सकते हैं तो हमने 11 रुपीज यह 10 रुपीज यहाँ पर set कर दिया है ठीक है अब हम आगे चलते हैं next करते है so हम next step पे जागा है campaign की settings हो अभी हम mapad बना रहा है इसलिए partner platform जैसे search partner है यह display partner है इनको uncheck कर देंगे ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर आप क्या कर दो चीजह आप कर सकते हैं या तो आप अपनी advance search में जाके ठीक है आप radius में जाके अपनी business profile यहाँ पर select कर लें एक तो आप यहाँ पर pin code आप put करेंगे उस area का pin code put करेंगे और वहाँ से आपको कितने किलोमीटर चलानी है वह आप यहाँ पर set करेंगे यह mapad के लिए factor काफी important है इसलिए तो मैं पूरी mapad बता रहा हूँ बनना search head तो मैंने काफी बनाई हुए मैं बुल देता इस वीडियो में कि आप search head देख ल बिजनेस प्रोफाल यहां पर search कर लेंगे तो बिजनेस प्रोफाल भी आ जाएगा और बहां से आपको कितने किलोमीटर चलाना 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर वह आप हैं सेट कर सकते हैं सेफ कर देंगी सेफ करने के बाद targeted location हो गया आप यहां पर location option में आ गया है सो हम second ले ले ल यह द करना चाहते हैं जो हमारे 10 किलोमीटर की इडिए से 20 किलोमीटर की डिएस 20 मैल्स की डियास में presenting Language में हमने All ले लिया है एंड कीव डr का भी concept है मैपेड में दना क्या concept की बंध का ठीकित है ऑलल ले लिया है next करते है MON recognise Polš माईपैड में क्या concept apply होता है keywords पे लोकल keywords पे ज्यादा focus करना आपको मैपैड में local keywords पे focus का मतलब आप जैसे digital marketing training प्रवाइट करा रहे हैं अपने area में ७५ तो आप अपने रिया से वालो 10 किलोमीटर की रिडियरस में आप प्रॉवाइट करा रहा हैibly तो आप कोसिस करे हैं आप अपने अपने रिया का नेम दे कर कीवर्ड ते या फिर पूरा सिय्टी का नेम दे क Trinity कीवर्ड है Digital Marketing Training इन भोपाल Digital Marketing Force in working लोकल कीवर्ट का यूज ज्यादा करना है क्योंकि अभी हम जो एड चला रहा है वो मैप चला रहा है लोकल लिश्टिंग वाली एड चला रहा है इसलिए लोकल कीवर्ट का ज्यादा यूज करना है जारे कीवड्स पर हो जाती है लेकिन अगर आपको अच्छा चाहिए तो लोकल कीवड्स यूज़ करें तो यहां पर कुछ कीवड्स आगा अभी के लिए मिनिमम् कीवड्ड ही ले रहा है फिर आप अच्छे चीवड्स चितने भी चाहें वो ले सकते हैं एड्ड ग्रुप बनाके भी इसका यूज़ कर सकते हैं अगे चलते हैं अब आती है एड्ड कॉपी भी ध्यान रखना है थोड़ा सा लोकल एरिया का नाम से डी का नाम भी एड्ड कॉपी में मेंसन करें क्योंकि कीवड्स मेंसन तो करना ही रहा है जिससे आपका अच्छा हो ठिक है दो अभी के लिए हम Nee Concert की देमो के लिए अब बना देते हैं आ Ownいき क्या हाँ करें देन हमारा फर या पर सैटन लिफियो में अपयड़ पर ईँव के लिए और याद रखना लोकल कीवर्ड जरूर्लबूद कार देन हमारा दिगर त्रेंग को हैड्ड कर सकते हैं हमा एरिया का नेम भी आप अपने ढाल सकते हैं जसे एरिया में आपका जो है ट्रेंटिंग सेंटर है फिर जो भी आपका बिजनिस है ठीक है आगे चलते हैं description पूट कर दिया है बिजनिस नेम बिजनिस लोगो यह सब आप एड़ कर सकते हो इन सब को एड़ करने से एड़ का क्वालिटी वड़ता है उप्टिमाजेशन स्कोर पर एफेक्ट होता है तो यह प्रॉपर आप एड़ करेंगे यहां पर ठीक है अभी मैं नहीं कर रहा हूं सिंपल बिजनिस का लोगों आप यहां से एड़ करेंगे साइट लिंक कॉलौट यह हैं करेंगे यहां से भी इन से भी आपके उप्तिमाजेशन स्कोर में एफेक्ट होता है तो यह भी आप करेंगे ंस ब को एड़ करने का प्रॉपर वीडियो में नहीं बहुत सारे डाह है हमारे सर्च एड़ कोई भी वीडियो देख लो सब में मैंने समझाय हुआ है तो आप उन वीडियो को देखके भी आराम से अड़ कर सकते हैं और ऐसा कुछ उसमें है नहीं रोकेट साइन्स आप इस पर किलिक करूंगे साइट लिंक मांगेगा आपको टाइटल डिस्किप्शन वेबसाइट का लिंक मांगेगा तो पूट करेंगे तो साइटलिंग एक्स्टेंशन वगएरा आप प्रॉपर एड़ कर सकते हैं कॉल आउट एड़ कर सकते हैं ठीक है तो अभी के लिए हम इसको डन कर देते हैं डन करने के बाद फिर लोकेशन ऐसे एसेट्स पर जाएंगे एंड बहां पर हम इसको देखने वाले हैं तो पहले हम इसको डन कर देखे ठीक है और अब यहम इसको करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट करने के बाद बजएट आएगा यह एक तरीका की सर्च पूरी सर्च अर्ड यह नेवर फिलो Кैशन कि लोकेशन में की लोकेशन और कोपी की लोकेशन पर फोकेस कर रहें ठीक है इत करेड़ में अपना प्टर न आजाएगा हम पब्लिस करेंगे एंदेन फिर हम लोकेशन एक्सटेंशन करेंगे इस केमपेंग के लिए तो पब्लिस कर देदे लिए और फिर उसके बाद आप बिडिभ एगजिस्ट्मेंट को increase करेंगे अभी देखते हैं अब सबसे पहले आपको add an assets में जाना है assets में जाना है यहाँ पर आपको add तो बन गया है यहाँ पर आपको location मिलेगा location इस पर click करना है business profile का name सो रहा है आपको simply plus पर click करना है अगर तो आपका same email id से business profile है तो आप plus पर click करेंगे और महाँ पर अपना business profile select करनेगे अगर आपका same mail id से business profile नहीं है तो simple है आपको कुछ भी नहीं करना है आपको जिस mail id पर business profile mail id देना है उनके पास mail जाएगा वो accept करेंगे then automatic यहाँ पर add हो जाएगा यह काम यह कर लेना है assets में अपना यह अपना business profile link कर लेना है उसके बाद location में जाके bit adjustment को increase कर देना 10% 20% देखे location में आ गए अब जैसे में यह area adjustment को मैं compare to normal increase कर दूँगा 20-30% increase कर दूँगा इससे क्या होगा इस area में add की frequency बढ़ जाए और इस area में हमारा google my business का profile है तो उसकी frequency बढ़ जाएगी और हमारा add google my business profile में properly slow नहीं लगएगा आज की वीडियो इस वीडियो में मैंने बता है कि कैसे आप proper तरीके से map ad setup कर सकते हैं वीडियो तो नहीं रखते वीडियो चलिए उड़े को लाइक कर रहे हमारे चैनल को जबूँ सब्सक्राइब करना कोई भी डाव टा कमेंड वाक्त मा कमेंड करते हैं पूछ सकते हैं थैंक्यू गाइस थैंक्यू वाचिंग इस वीडियो